नमस्कार दोस्तों, मैं पवन आपका स्वागत करता हूं आपकी अपनी पाठशाला Online Pathshala में। दोस्तों, आज हम ऐसी महान विभूति के बारे में चर्चा करने वाले हैं जिनके द्वारा स्थापित किए गए धर्म को कई राष्ट्रों के द्वारा, जैसे कि जापान, दक्षिण कोरिया, नॉर्थ कोरिया, चीन, थाईलैंड, मंगोलिया, वर्मा जैसे तिब्बत अनेक देशों के द्वारा माना जाता है, जिनका जन्म वैशाख पूर्णिमा के दिन नेपाल के एक जंगल लुम्बिनी में हुआ था। तो हाँ, हम बात करने वाले हैं भगवान बुद्ध, गौतम बुद्ध की, जिनको कि भगवान विष्णु का आठवां अवतार भी माना जाता है। तो देखते हैं इनके बारे में हम इस वीडियो में विस्तृत चर्चा करने वाले हैं और साथ में हम वीडियो के अंत में कुछ महत्वपूर्ण MCQ क्वेश्चन को भी डिस्कस करने वाले हैं जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। काफ़ी मेहनत की गई है वीडियो में और इसमें लगभग संपूर्ण जानकारी आपको बौद्ध धर्म से रिलेटेड मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं गौतम बुद्ध के जीवन के बारे में। तो गौतम बुद्ध वे हैं जिनके द्वारा बौद्ध धर्म की स्थापना की गई। इनका जन्म पाँच सौ छियासठ ईसा पूर्व हुआ कपिलवस्तु नेपाल में एक जंगल में जिसका नाम लुम्बिनी था, और इनके पिता का नाम था शुद्धोधन और माता का नाम था महामाया। इनका बचपन का नाम था सिद्धार्थ और इनका जन्म हुआ शाक्य वंश में। काफ़ी महत्वपूर्ण फैक्ट हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस कई बार एग्जाम्स में पूछे भी गए हैं। तो इनका जो जन्म हुआ शाक्य वंश में हुआ और इसी के कारण बुद्ध को जो है शाक्य मुनि भी कहते हैं। तो इनके जन्म के बारे में, जन्म स्थान के बारे में, माता-पिता के बारे में, इनके वंश के बारे में काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आपको वीडियो को गौर से देखना है। साथ में यदि इंपॉर्टेंट फैक्ट लगते हैं तो आप उनको नोट कर सकते हैं। तो होता क्या है कि इनके जन्म के बाद सात दिनों के बाद इनकी जो माँ होती हैं उनकी मृत्यु हो जाती है, महामाया की मृत्यु हो जाती है और फिर इनका जो लालन पालन करते हैं इनकी मौसी प्रजापति गौतमी के द्वारा किया जाता है, इसीलिए इनका नाम गौतम भी पड़ता है। यहाँ पर जो ये कैरेक्टर हैं प्रजापति गौतमी, ये काफ़ी महत्वपूर्ण कैरेक्टर हैं, आगे भी इनके बारे में आप जानेंगे। तो फिर होता क्या है कि इनका जो विवाह किया जाता है वो किया जाता है यशोधरा नाम की स्त्री से, और उसका उनके द्वारा एक पुत्र होता है जिसका नाम राहुल होता है। इनके बारे में आपने बहुत सारी चीज़ें जानी भी होंगी बुद्ध के बारे में, लेकिन अभी हम यहाँ पर वो फैक्ट पढ़ रहे हैं जो कि हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हैं।
अब विवाह होने के बाद, पुत्र होने के बाद ये यहाँ पर तपस्वी बनने का निर्णय लेते हैं और 29 वर्ष की आयु में ये घर छोड़ देते हैं। अब इनके जो घर छोड़ने की घटना है इसे क्या कहा जाता है, तो इसे महाभिष्क्रमण कहा जाता है। इसको भी आपको याद करना है। महाभिष्क्रमण वह घटना है जिसमें भगवान बुद्ध जो हैं अपने घर का त्याग करते हैं। पहले वे सिद्धार्थ होते हैं और इसके बाद वो बुद्ध बनते हैं और ये बुद्ध बनने की जो प्रोसेस है इसमें इनका पहला कदम होता है। तो इसके बाद जो है बुद्ध के मन में जो ये घर त्यागने का विचार आता है, ये क्यों आता है, एक कहानी काफ़ी फेमस है, आपने वो कहानी सुनी होगी कि इन्होंने जो है बीमार आदमी को देखा, बूढ़े आदमी को देखा, एक लाश को देखा, एक तपस्वी को देखा और फिर जो है इनके साथ जो इनका सारथी था उससे प्रश्न पूछे और इससे इनके मन में जो है संन्यास ग्रहण करने की भावना और ज्ञानार्जन करने की भावना जो है उत्पन्न होती है। इसके बाद क्या होता है, बुद्ध सात साल तक भटकते रहते हैं और उसके बाद जब वो पैंतीस साल के थे तो इनका जो है निरंजना नदी के तट पर एक पीपल के पेड़ के नीचे होता क्या है कि ध्यान करते करते यहाँ पे उरुवेला में इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है और इसी पेड़ को जो है बोधि वृक्ष के रूप में भी जाना जाता है और ये जो है वर्तमान में बोध गया विवाह जो है बिहार में है। और उन्होंने जो अपना पहला उपदेश, जब उनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो इन्होंने जो है अपना पहला उपदेश दिया और ये दिया वाराणसी के पास सारनाथ में। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जब इन्होंने अपना पहला उपदेश दिया तो इस घटना को कहा गया धर्म चक्र प्रवर्तन या धम्म चक्र प्रवर्तना। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको भी आप जानेंगे। इसके बाद क्या होता है, कुशीनगर उत्तर प्रदेश में जो है वर्तमान में जो है एक साल के पेड़ के नीचे चार सौ तिरासी ईसा पूर्व उनकी मृत्यु हो गई और लगभग बयासी तिरासी साल की उम्र में इनकी मृत्यु हो जाती है और इस घटना को कहा जाता है महापरिनिर्वाण। तो ये इनसे रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। अब हम बौद्ध धर्म के बारे में भी कुछ जानने वाले हैं। फिलहाल बुद्ध शब्द का जो अर्थ है वो प्रबुद्ध है, प्रबुद्ध। और इसके बाद जो बुद्ध के समकालीन जो कुछ लोग थे वे थे महावीर जैन, राजा प्रसेनजीत, बिंबिसार और अजातशत्रु। तो ये इनके ही समकालीन रहे थे। अब नेक्स्ट जहाँ पर भगवान बुद्ध ने जो है अपनी आ, कुछ शिक्षाएँ दी हैं, इनको कि बौद्ध दर्शन के अंतर्गत माना जाता है। तो चार महान सत्य इन्होंने माने हैं कि वो हैं अनिश्वरवाद, शून्यतावाद, अनात्मवाद और क्षणिकवाद। इसमें इन्होंने कहा कि दुनिया शोक से भरी हुई है, इच्छा ही समस्त दुखों का मूल कारण है। जब इंसान को इच्छाएं जागृत होती हैं तभी उसके जीवन में जो है दुख आते हैं।
और इच्छा पर जिसने भी विजय प्राप्त कर दी उसने अपने दुखों पर विजय प्राप्त कर दी, इनका कहना है। और इच्छा पर विजय प्राप्त की जा सकती है, ये कहते हैं। तो इस तरह से इन्होंने जो है अपने चार महान सत्यों को यहाँ पर लोगों को बताया, इसके बारे में शिक्षाएं दी। और यहाँ पर अनिश्वरवाद के अंतर्गत इन्होंने कहा कि ईश्वर की सत्ता पर विश्वास ना करना, संसार की सारी वस्तुएं सत्ताहीन हैं, आत्मचेतन पर इन्होंने सर्वाधिक बल दिया और कहा कि संसार के किसी भी चीज़ में स्थिरता नहीं है। तो इनके बौद्ध की शिक्षाएं ये हैं। इसके बाद बौद्ध धर्म में अष्टांगिक मार्ग इन्होंने बताए कि अगर आपको यहाँ पर ज्ञान की प्राप्ति करनी है, अपने जीवन को सफल करना है, तो इन्होंने आठ मार्ग बताए, जिसमें कि इन्होंने बताया सम्यक दृष्टि, यानी कि वास्तविक रूप से समझ होनी चाहिए, सम्यक दृष्टि होनी चाहिए, प्रॉपर विजन होना चाहिए, सम्यक संकल्प इंसान को लेना चाहिए, विचार का लोभ, द्वेष और हिंसा से इन्होंने मुक्त होना चाहिए इंसान को, सम्यक वाक, बुरे वचनों को नहीं बोलना चाहिए, हमको सोच समझ कर समझ करके बोलना चाहिए, सम्यक कर्मात, सत्कर्म करने चाहिए, अच्छे कर्म करने चाहिए, सम्यक आजीवन, सदाचार युक्त आजीविका होनी चाहिए, सम्यक व्यायाम, मानसिक और शारीरिक रूप से इंसान को स्वस्थ होना चाहिए और उस पर विशेष ध्यान देना चाहिए, सम्यक स्मृति, सात्विक भाव होना चाहिए और सम्यक समाधि, एकाग्रता व्यक्ति के अंतर्गत होनी चाहिए। तो ये इन्होंने अष्टांगिक मार्ग बताए हैं एक सफल जीवन के लिए। इसके बाद जो है बुद्ध धर्म के त्रिरत्न माने जाते हैं, बुद्ध, धम्म और संघ को। ये त्रिरत्न क्या हैं, इनसे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखना है। बुद्ध के तीन रत्न हैं, बुद्ध, धम्म और संघ। तो बुद्ध के अंतर्गत सभी में सर्वोच्च आध्यात्मिक क्षमता है, ये कहते हैं। धम्म क्या है? बुद्ध की शिक्षा जो कि संस्कृत धर्म या अपने जो धर्म के पालन पालना जो है धर्म का पालन। और संघ क्या है? बौद्ध धर्म का पालन करने वाले भिक्षुओं का, जो भिक्षु हैं उनका क्रम। तो इस तरह से बुद्ध धर्म, धम्म और संघ जो हैं बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं। इसके बाद बात करते हैं बौद्ध साहित्य की। तो बौद्ध की जो साहित्य हैं वो त्रिपिटक माने जाते हैं और ये मूल रूप से पाली भाषा में लिखे गए हैं। क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और इनकी संख्या तीन है, त्रिपिटक हैं। कौन कौन से हैं? विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। विनय पिटक के अंतर्गत इसमें भिक्षु और जो भिक्षुणियाँ हैं इनके आचरण के संबंध में नियम हैं। सुत्त पिटक के अंतर्गत बौद्ध धर्म के उपदेशों का संकलन है, जबकि अभिधम्म पिटक के अंतर्गत इसमें जो बौद्ध धर्म की जो दार्शनिक व्याख्याएं हैं उनके जो है महत्वपूर्ण भाग कथावस्तु है अभिधम्म पिटक के अंतर्गत।
बात करते हैं, अलग-अलग बौद्ध संगतियाँ हुई हैं जो है इनके जो विचार हैं उनको जो है लोगों के बीच में फैलाने के लिए और बहुत सारे कार्य जो हुए हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। अलग-अलग बौद्ध संगीतियाँ हुई हैं, तो हम यहाँ पे सभी बौद्ध संगीतियों को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली जो बौद्ध संगीति हुई वो राजगृह की जो सप्तपर्णी गुफाएं हैं उनमें हुई और यहाँ पर इस इन जो पहली जो बौद्ध संगीति थी उसका संरक्षण किया गया अजात शत्रु, राजा अजात शत्रु के द्वारा। और इस पहली जो बौद्ध संगीति है उसकी अध्यक्षता की जाती है भिक्षु महाकश्यप के द्वारा। जो पहली बौद्ध संगीति है उसका उद्देश्य क्या था कि बुद्ध की जो शिक्षाएं हैं और जो भिक्षुओं के लिए जो मठवासी अनुशासन और दिशा निर्देश इसको संरक्षित करना था। यह बुद्ध की मृत्यु के ठीक बाद आयोजित की गई जो पहली बौद्ध संगीति थी। और सत्य और विनय का पाठ क्रमशः भिक्षु आनंद और उपाली के द्वारा यहाँ पर दिया गया और साथ में इस परिषद में अभिधम्म पिटक का पाठ भी किया गया। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि अभिधम्म पिटक का पाठ जो है किस बौद्ध संगीति के अंतर्गत किया गया और ये कब हुई, तो प्रथम बौद्ध संगीति हुई 400 ईसा पूर्व बुद्ध की मृत्यु के ठीक पश्चात। इसके बाद जो है दूसरी बौद्ध संगीति होती है तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व और ये आयोजित की जाती है वैशाली में और इसके संरक्षण किया जाता है कालाशोक, सम्राट कालाशोक के द्वारा। और द्वितीय जो बौद्ध संगीति है उसकी अध्यक्षता की जाती है साबाकामी के द्वारा। और इसमें जो मुख्य एजेंडा था, जो मुख्य उद्देश्य था, वो था जो विभिन्न उपविभाग हैं और जो असहमतियां हैं लोगों के बीच में उनका निपटारा करना। और इस परिषद में महासांघिकों को वैहित बौद्धिक जो ग्रंथ हैं उसके रूप में खारिज किया गया। इसलिए भी ये काफ़ी इम्पोर्टेंट इस दूसरी बौद्ध संगति को माना जाता है। इस बौद्ध संगति में क्या किया गया, जो महासांघिकियाँ हैं इनको बौद्ध ग्रंथ ग्रंथों से जो है खारिज किया गया और इसीलिए जो जो परिषद है, जो संगति है, इसे काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है दूसरी बौद्ध संगति को। इसके बाद बात करते हैं तीसरी बौद्ध संगति की, तो ये होती है 250 ईसा पूर्व और आयोजित की जाती है मगध साम्राज्य में पाटलिपुत्र में। तो इसको हमको याद रखना है, तीसरी बौद्ध संगति होती है पाटलिपुत्र में और इसका संरक्षण किया जाता है सम्राट अशोक के द्वारा और अध्यक्षता की जाती है मोग्गलिपुत्त तिस्सा के द्वारा। और इसमें जो मुख्य उद्देश्य, मुख्य एजेंडा था कि बौद्ध धर्म के विभिन्न विद्यालयों का विश्लेषण करना और उन्हें शुद्ध करना। इस परिषद के बाद अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रसार के लिए विभिन्न देशों में जो हैं कई समूह भेजे, तो ये भी आपको याद रखना है। अब अगली बात करते हैं चौथी बौद्ध संगीति की, तो ये बहत्तर ईस्वी में शुरू हुई थी और ये हुई कश्मीर में। कश्मीर में हुई चौथी बौद्ध संगीति और सम्राट कनिष्क के संरक्षण में ये हुई।
जो चौथी जो बौद्ध संगीति थी उसकी अध्यक्षता की वसुमित्र और अश्वघोष ने, और इस बौद्ध संगति में यहाँ पर विचार, विभिन्न विचारधाराओं के बीच जो विभिन्न संघर्ष चल रहे थे उनका समाधान किया गया। और इस परिषद के बाद बौद्ध धर्म जो है दो संप्रदायों में टूट गया, हीनयान और महायान। तो जो अलग-अलग तरह के जो विचारधाराएं लोगों के बीच में थी उसमें मतभेद न हो, यहाँ पर इस तरह की बातें की गई और इस तरह से दो मतों में विभाजित हो गया जो बौद्ध धर्म है, हीनयान और महायान में। तो प्रश्न पूछा जा सकता है कि बौद्ध धर्म दो संप्रदायों में किस बौद्ध संगीति के बाद अलग हो गया था? तो ये है चौथी बौद्ध संगीति जो कि बहत्तर ईस्वी में हुई। नेक्स्ट बात करते हैं पांचवी बौद्ध संगीति की, तो ये 1871 में हुई और ये हुई म्यांमार के मांडले में, जिसे अब वर्मा कहा जाता है, और यह वर्मा साम्राज्य के राजा मिंडन के संरक्षण में हुई। और इसकी जो अध्यक्षता की वो कर की जगरबी वंश, नरिंदाभिधज और सुमंगल सामी ने। इसका एजेंडा था बौद्ध शिक्षाओं को सुनाना, सूक्ष्म विवरणों में और उनकी जांच करना। इस परिषद को म्यांमार के बाहर काफ़ी हद तक मान्यता प्राप्त नहीं है, क्योंकि वर्मा के अलावा किसी भी प्रमुख बौद्ध यहाँ पर जो संप्रदाय से देश थे उन्होंने यहाँ पर कोई भी इसमें शामिल नहीं हुए थे। तो ये पांचवी बौद्ध संगीति है, केवल ये म्यांमार के अंतर्गत ही सीमित रही। इसके बाद बात करते हैं छठवीं बौद्ध संगीति की, तो ये 1957 में ये भी म्यांमार वर्मा में की गई, रंगून में। और यहाँ पर इसके जो संरक्षण किया गया ये प्रधानमंत्री यूनू के द्वारा किया गया और इसकी जो अध्यक्षता की वो की महसी सयादाव और भदंत विचित्रसार अभिवंश ने। पांचवी बौद्ध संगति का एजेंडा था बौद्ध धर्म के प्रमाणिक जो धम्म है और जो विनय है उनको बनाए रखना और इनको सुरक्षित रखना। और एक विशेष महापासना गुफा का भी निर्माण किया गया। और ये गुफा कैसी थी, जैसे कि जो पहली बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी उसी के समान थी। तो इस तरह से छठवीं बौद्ध संगीति हुई और ये अभी तक की लास्ट बौद्ध संगीति का आयोजित आयोजन किया गया 1954 में। अब बात करते हैं बौद्ध धर्म के कुछ प्रतीक चिन्हों की। तो बुद्ध के जन्म को कमल व सांड के प्रतीक के रूप में माना जाता है। तो क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं इस यहाँ पर कि इन प्रतीक चिन्हों से। तो ज्ञान की जो घटना है वह पीपल बौद्ध वृक्ष को मानते हैं कि बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ तो वह किसका, इसका प्रतीक क्या है, तो बौद्ध वृक्ष है। प्रथम प्रवचन जो उन्होंने दिया सारनाथ में, तो वो चक्र जो है उसका प्रतीक चिन्ह है। गृह त्याग किया तो घोड़े में बैठ कर के आए थे, तो घोड़ा जो है उसका जो है प्रतीक चिन्ह है। निर्वाण हुआ तो इन पद चिन्ह जो है इनका जो है प्रतीक चिन्ह है। मृत्यु जो है महापरिनिर्वाण हुआ तो इसका जो स्तूपा है, स्तूप जो है विभिन्न जगहों पर बनाए गए हैं, तो ये इसके प्रतीक चिन्ह हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बहुविकल्पीय प्रश्नों की। तो सबसे पहला प्रश्न जो है वो है, मौर्य सम्राट अशोक का विवरण किस बौद्ध ग्रंथ में है? ये सीरियस टू थाउजेंड एटीन में पूछा गया था। तो महावंश, महावंश एक काव्य संग्रह है, एक जहाँ पर छठवीं शताब्दी में एक बौद्ध भिक्षु के द्वारा यह लिखा गया है। तो इसमें जो है कई स्थानों पर जो है सम्राट अशोक का वर्णन मिलता है। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट है, अशोक का वर्णन मिलता है महावस्म या महावंश के अंतर्गत। अगला है, बुद्ध का जन्म किस क्षत्रिय कुल में हुआ? तो ये कौन से क्लेन में हुआ? तो ये हम डिस्कस कर चुके हैं, शाक्य वंश में इनका जन्म हुआ। तो ऑप्शन नंबर जो बी है, टू है, वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में प्रमुख बौद्ध संरचनाओं में से एक सारनाथ में जो स्तूप है निर्माण किया गया सम्राट अशोक के द्वारा, तो ये जो है यहाँ पर कहाँ पर है? सारनाथ में डॉट डॉट स्तूप का जो स्तूप है उसका नाम क्या है? तो इस स्तूप का नाम है धमेक। धमेक यह एक स्तूप है जो कि सम्राट अशोक के द्वारा इसका निर्माण किया गया और ये उस स्थान पर है सारनाथ में जहाँ पर भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस धर्म के भिक्षुओं के लिए चैत्य और विहारों का निर्माण किया गया? तो बौद्ध धर्म के भिक्षुओं के लिए चैत्य, चैत्य यानी कि जो पूजा स्थल हैं, विहार यानी कि जो निवास स्थान है, इसका निर्माण किया गया। तो इसका जो ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, तीसरा बौद्ध परिषद किस शहर में आयोजित किया गया था? जो तो तीसरी जो बौद्ध संगति है वह आयोजित की गई पाटलिपुत्र में, मगध की राजधानी पाटलिपुत्र में। ऑप्शन नंबर जो बी है वह बिल्कुल राइट है। और मैं आपके लिए एक प्रश्न देता हूं, इसका आंसर आप कमेंट में ज़रूर लिखेंगे कि जो तीसरी बौद्ध संगति थी यह किसके संरक्षण में हुई, यह आपको हमको कमेंट में ज़रूर लिख के बताना है। अगला प्रश्न है, बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाई गई लोमस ऋषि की गुफा किस राज्य में स्थित है? तो ये जो गुफा है ये बिहार राज्य में जहानाबाद जिले में नागार्जुन पहाड़ियों पर है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है यहाँ पर राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, डॉट डॉट के लिए बनाए गए नियमों को विनय पिटक नामक पुस्तक में लिखा गया। तो ये किसके लिए ये नियम बनाए गए थे? तो ये नियम बनाए गए थे बौद्ध संघ के लिए। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, डॉट डॉट की पालक माता महाप्रजापति गौतमी ऐसी महिला थी जिन्हें भिक्षुणी के रूप में चुना गया था। तो ये किसकी माता थी जिन्होंने इसको पाला था? तो भगवान बुद्ध के हमने आपको बताया था कि इनकी माता, जब इनका जन्म हुआ तो इनकी जो माता थी महामाया, उनकी मृत्यु हो गई थी सात दिन के बाद। तो उसके बाद इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने जो है इनका पालन पोषण किया था। तो ये पहली भिक्षुणी बनी थी, पहली महिला भिक्षुणी जो इनके साथ बनी थी वो यही बनी थी इनकी जो है पालक माता। अगला प्रश्न है, चेठिया गिरी विहार सांची में बनाए जाने वाला एक त्यौहार है, तो ये कौन सा त्यौहार है? तो ये एक बौद्ध त्यौहार है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाता है। और सबसे पहला जो बौद्ध ग्रंथ लिखे गए थे वो किस भाषा में लिखे गए थे? तो हमने इस वीडियो में डिस्कस किया था कि वो लिखे गए थे पाली भाषा में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है यहाँ पर राइट है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने भगवान बुद्ध के बारे में और बौद्ध धर्म के बारे में काफ़ी जानकारियाँ अर्जित की हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको काफ़ी चीज़ें यहाँ पर जानने को मिली होंगी। तो दोस्तों यदि आपको हमारा प्रयास अच्छा लगा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे ही टॉपिक वाइज वीडियोस को जानने के लिए, और अपने दोस्तों को शेयर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरह से अपना प्यार बनाए रखिएगा और हमको सुझाव देते रहिए कि हम अपनी वीडियोस में किस तरह से इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, क्योंकि हम भी अभी कोशिश कर रहे हैं और कोशिश करेंगे कि आप, आप तक जो है अच्छा से अच्छा कंटेंट हम प्रोवाइड कर पाएँ, जिससे कि आप अपने जो परीक्षाओं की तैयारियां हैं या फिर जो आप अपना नॉलेज है उसको अच्छे से जो है अर्जित कर पाएँ। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।